सब्सक्राइब कीजिए theperfectclasses channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
स्टूडेंट theperfectclasses में आप सभी का स्वागत है। शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet नंबर 16 डिस्कस करें बच्चों। 25 नवंबर 2020 की worksheet है क्लास 6 की। विषय है विज्ञान। विद्यार्थी अपना नाम लिख लेंगे, कक्षा अध्यापक का नाम लिख लेंगे। टॉपिक है बच्चों प्रकाश, छायाएँ एवं परिवर्तन। विद्युत के चले जाने पर क्या आप रात में पुस्तक पढ़ पाते हैं? मतलब जब लाइट चली जाती है तो क्या आप रात में पुस्तक पढ़ पाते हैं? आँखों के होते हुए भी नहीं, क्योंकि प्रकाश नहीं होता। कमरे में प्रकाश का स्रोत बल्ब है। इसी प्रकार सूर्य आकाश में एक ऐसा पिंड है जो पृथ्वी को प्रकाशित करता है। जो वस्तुएँ सूर्य की तरह स्वयं प्रकाश का उत्सर्जन करती हैं उन्हें दीप्त पिंड कहते हैं। सूर्य एक प्राकृतिक दीप्त पिंड है और बल्ब मानव निर्मित दीप्त पिंड है। ओके, अब यहाँ देखते हैं बच्चों, पारदर्शी किसे कहते हैं? वस्तुएँ जो अपने अंदर से प्रकाश को जाने देती हैं जिसके कारण हमें आर पार दिखाई देता है, वो क्या कहलाती हैं? पारदर्शी। अपारदर्शी कौन सी कहलाती हैं? वस्तुएँ जो अपने अंदर से प्रकाश को नहीं जाने देती जिसके कारण हमें आर पार दिखाई नहीं देता, उन्हें क्या कहते हैं हम? अपारदर्शी कहते हैं। पारभासी किसे कहते हैं? वस्तुएँ जो अपने अंदर से थोड़ा-थोड़ा प्रकाश जाने देती हैं जिसके कारण हमें वस्तुएँ धुंधली या स्पष्ट नज़र नहीं आती, तो उन्हें हम पारभासी कहते हैं। ठीक है, यहाँ पर देखिए फिर से बताया हुआ है पारदर्शी, अपारदर्शी और पारभासी में। पारदर्शी कौन सी? अंदर से प्रकाश को जाने देती हैं। पारभासी अंदर से थोड़ा-थोड़ा प्रकाश जाने देती हैं। ठीक है, इसमें ज़्यादा जा रहा है, इसमें कम जा रहा है। और अपारभासी जो बिल्कुल भी नहीं जाने देती, ठीक है, अंदर से प्रकाश को नहीं जाने देती हैं। तो अब हम ये देख लेते हैं बच्चों, आइए हम अभ्यास करें। प्रश्न दिया हुआ है, नीचे दी गई वस्तुओं को दीप्त पिंड अथवा अदीप्त पिंड में वर्गीकृत करिए। यहाँ पर कुछ चीज़ें दी हुई हैं, सूर्य, किताब, पेन, टॉर्च, जुगनू, मेज़। और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर चित्र में हमें बताया हुआ भी है कि दीप्त कौन से, अदीप्त कौन से हैं। ठीक है, तो सूर्य, जुगनू और टॉर्च ये कौन से हैं? दीप्त है ना। तो इनके सामने हमने क्या लिख दिया? सूर्य, टॉर्च, जुगनू। और अदीप्त के सामने हमने क्या लिख दिया? किताब, मेज़, पेन, क्योंकि ये हमें चित्र में दिखा रखे हैं, किताब, मेज़, पेन। ठीक है, ये अदीप्त है।
अब क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन दिया हुआ था इसमें बच्चों, निम्नलिखित वस्तुओं में पारदर्शी वस्तु को हरे रंग से, पारभासी को नीले रंग से और अपारदर्शी वस्तु को लाल रंग से गोला करिए। तो देखिए, सबसे पहले मैं पारदर्शी का बता देती हूँ, जिसे हमने हरे रंग से गोला किया, हवा, वो अपने अंदर से प्रकाश को जाने देता है। कांच, उसके भी हम आर पार आसानी से देख सकते हैं, ठीक है, वो अपने अंदर से प्रकाश को जाने देता है। चश्मे की बात करें तो चश्मे से भी हमें बिल्कुल वैसे ही दिखते हैं जैसे दूसरी तरफ लाइट है, ठीक है, जैसे इस तरफ से दिखेगी उस वैसे ही दूसरी तरफ से दिखेगी। तो हरे रंग से तो हमने बता दिया पारदर्शी। अब पारभासी को बताया हुआ है नीले रंग से। जैसे पन्नी की अगर बात करें तो बिल्कुल स्पष्ट तो नहीं दिखाई देता, लेकिन दिखाई देता है हमें पन्नी में से, ठीक है। वाइट पॉलीथिन की बात हो रही है यहाँ पर, ठीक है, या जो भी कलरफुल जो पॉलीथिन्स आती हैं उनकी बात हो रही है, तो वो पारभासी होती हैं। ऐसी बटर पेपर जो होता है वो भी पारभासी होता है, थोड़ा थोड़ा सा दिख सकता है हमें, बिल्कुल क्लियर तो नहीं दिखता, ठीक है। अब यहाँ पर उसे हमने नीले रंग से कर दिया। अब लाल रंग से कौन सा करना है, अपारदर्शी वस्तुएं जिनके आर पार हमें बिल्कुल कुछ नहीं दिखाई देता है, जैसे पत्थर हो गया, रेड कलर से कर दिया, किताब हो गई, दीवार हो गई, ठीक है बच्चों। तो ऐसे ही आपको तीन रंगों से इन पर सर्कल करने हैं, ऐसे ही जैसे मैंने किए इन्हीं रंगों से, लाल, नीला और हरा, ठीक है। आपकी worksheet सॉल्व हो गई। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.